फ्रेंड्स, स्वागत है आपका R&R Pathshala में। मैं आज आपके लिए लाया हूँ संस्कृत साहित्य का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ। चलिए शुरू करते हैं। जो मित्र नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरे आगामी जितने भी videos हैं वो आपको डायरेक्ट मिलते रहेंगे। और अपने मित्रों में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा संस्कृत के विद्यार्थियों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। आज का पहला प्रश्न देखेंगे। भट्ट गोपाल, नीलकंठ और जातुकर्णी ये संबंधित हैं। भट्ट गोपाल, नीलकंठ और जातुकर्णी संबंधित हैं। ऑप्शन है भवभूति या भारवी। मुझे उम्मीद है आपने आंसर अपना टिक कर लिया होगा। मेरे साथ आप पेन कॉपी लेके बैठा कीजिए और मेरे आंसर बताने से पहले अपना आंसर बता दीजिए और वीडियो के अंत में मुझे बताया कीजिए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। उसी आधार पर मैं अगला जो अपना वीडियो है वो लेकर आऊँगा। तो मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा। तो भट्ट गोपाल, नीलकंठ और जातुकर्णी संबंधित है भवभूति से। कैसे संबंधित है इस पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। भट्ट गोपाल जो है वो भवभूति के पितामह है, दादा जिसको बोलते हैं। नीलकंठ पिता है और जातुकर्णी जो है उनकी माता है। तो ये भवभूति से संबंधित है। तो आपको अब ज्ञात हो गया होगा कि हम किस कवि के बारे में आज चर्चा कर रहे हैं। अगला प्रश्न देखिए, पदवाक्य प्रमाणज्ञ, पदवाक्य प्रमाणज्ञ उपाधि है। पदवाक्य प्रमाणज्ञ किसकी उपाधि है? तो ऑप्शन देखिए, बाणभट्ट या भवभूति की। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर है भवभूति। भवभूति पदवाक्य प्रमाणज्ञ कहा गया है इनको। क्यों? क्योंकि पद का मतलब व्याकरण, वाक्य का मतलब मीमांसा और प्रमाण का मतलब न्याय। फिर से सुनेंगे, पद का मतलब व्याकरण, वाक्य का मतलब मीमांसा और प्रमाण का मतलब न्याय। ये इन तीनों जो विषय हैं इनके ज्ञाता माने गए थे और ये आपको इनकी रचनाओं में भी देखने को मिलेगा। तो इनको पदवाक्य प्रमाणज्ञ की उपाधि दी गई भवभूति को। अगला प्रश्न देखिए, भवभूति का समय है। भवभूति का समय क्या है? ऑप्शन देखिए, 650 से 750 ईस्वी तक या 750 से 850 ईस्वी तक। मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर है 650 से 750 ईस्वी के बीच, अर्थात 7वीं शताब्दी का उत्तरार्ध जो है इनका समय माना गया है। और ये कान्यकुब्ज के जो राजा थे यशोवर्मा, उनके उनकी शरण में रह के इन्होंने काम किया है या आश्रयदाता, इस प्रकार का प्रश्न भी आ जाता है कि भवभूति के आश्रयदाता कवि कौन है, राजा कौन है, तो वो है यशोवर्मा। और यशोवर्मा कहाँ के राजा थे? कान्यकुब्ज के। तो भवभूति का जो समय हुआ वो 650 ईस्वी से लेके 750 ईस्वी के बीच का समय हुआ। अगला प्रश्न देखिए, भवभूति के नाटकों में वृत्ति मिलती है। भवभूति के नाटकों में वृत्ति मिलती है, तो वृत्ति कौन सी मिलती है? ऑप्शन देखेंगे, व्यंजना वृत्ति या अभिधा वृत्ति। मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्तर है अभिधा वृत्ति। अब भवभूति के नाटकों में जो है हमें अभिधा वृत्ति देखने को मिलती है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर रामचरितम में गर्भ नाटक व छायांक किस अंक में मिलता है? गर्भ नाटक और छायांक हमें किस अंक में मिलता है? किसकी बात कर रहे हैं? गर्भ नाटक की और छायांक की बात कर रहे हैं भवभूति के। तो वो हमें ऑप्शन देखिए, सप्तम या तृतीय अंक में या फिर प्रथम अंक में। गर्भ नाटक और छायांक किस अंक में मिलते हैं? मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्तर है पहले वाला, सप्तम और तृतीय अंक में। जो गर्भ नाटक है वो हमें सप्तम अंक में मिलता है और छायांक जो है वो तृतीय अंक में मिलता है। गर्भ नाटक सप्तम में और छायांक हमें किसमें मिलता है? तृतीय अंक में। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर रामचरितम में कुल श्लोकों की संख्या कितनी है? उत्तर रामचरितम में कुल श्लोकों की संख्या आपको बतानी है। ऑप्शन है दो सौ छप्पन या एक सौ छियानवे। मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्तर है दो सौ छप्पन। उत्तर रामचरितम में कुल दो सौ छप्पन श्लोक मिलते हैं हमें। और देखो ये दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे एक सौ छियानवे, ये हमें एक अभिज्ञान शाकुंतलम में मिलते हैं, ये हमें अभिज्ञान शाकुंतलम में मिलते हैं और उत्तर रामचरितम में हमें मिलते हैं दो सौ छप्पन। तो इसका सही उत्तर होगा दो सौ छप्पन। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर रामचरितम में मंगलाचरण है। उत्तर रामचरितम में मंगलाचरण है, ऑप्शन है नमस्कारात्मक या आशीर्वादात्मक। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है नमस्कारात्मक। उत्तर रामचरितम में जो मंगलाचरण मिलता है, इदम कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकम प्रशासमहे, इदम कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकम प्रशासमहे, ये नमस्कारात्मक मंगलाचरण है उत्तर रामचरितम का और अनुष्टुप छंद में है। कई बार ये प्रश्न भी पूछ लेते हैं कि ये उत्तर रामचरितम का मंगलाचरण में कौन सा छंद का प्रयोग हुआ, तो याद रखेंगे अनुष्टुप, और ये नमस्कारात्मक मंगलाचरण है। अगला प्रश्न देखिए, पुटपाक प्रतीकासो रामस्य करुणो रसः, बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है ये, उत्तर रामचरितम का। तो पुटपाक प्रतीकासो रामस्य करुणो रसः, ये कौन कहता है? कौन कहता है? ऑप्शन देखिए, मुरला या तमसा। मुरला या तमसा में से कौन कहता है? तो इसका सही उत्तर होगा मुरला। मुरला जो इस श्लोक को बोलती है, पुटपाक प्रतीकासो रामस्य करुणो रसः। तमसा और मुरला उत्तर रामचरितम में मिलती हैं और ये दोनों नदियाँ हैं। तमसा और मुरला नदियाँ हैं ये, और पुटपाक प्रतीकासो रामस्य करुणो रस है, ये जो है मुरला बोलती है। अगला प्रश्न देखिए, एको रस करुण एव निमित्त भेदात, बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक, जिसके कारण उत्तर रामचरितम में करुण रस को महत्वपूर्ण बताया है, करुण रस को मेन बताया है और इसको करुण रस का लक्षण भी कहते हैं। एको रस करुण एव निमित्त भेदात, इसमें आपको बताना है कि श्लोक में कौन सा छंद प्रयोग हुआ है। एको रस करुण एव निमित्त, ऑप्शन है वसंत तिलका या वंशस्थ। अब देखो छंद को पहचानने का एक तरीका होता है, या तो आप उस छंद की जो गायन पद्धति है उसको सीख लीजिए। एको रस करुण एव निमित्त भेदात, तो जो छंद है उनके लक्षणों का आप गायन पद्धति सीख के श्लोक को उसी छंद पद्धति में गाइए, मैच करता है तो सिंपल सी बात है उसी का। देखो एको रस करुण एव निमित्त भेदात उक्ता वसंत तिलका तब जा जगौग, ये वसंत तिलका, तो ये मैच कर रहा है, मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्तर है वसंत तिलका। और वंशस्थ का जतौ तु वंशस्थमुदीरितम जरौ, जतौ तु वंशस्थमुदीरितम जरौ। इसका दूसरा तरीका ये भी है कि आप इनके वर्णों को गिनिए, एक दो तीन चार, तो आपको लिखेंगे कि इसमें वसंत तिलका में चौदह वर्ण है। उक्ता वसंत तिलका तबजा जगाऊगा अगर छंद को देखेंगे तो, और इसमें भी चौदह वर्ण आए हैं, तो ये उक्ता वसंत तिलका नामक छंद हो गया। जब वंशस्थ में बारह आते हैं तो ये वैसे ही मैच नहीं कर रहा है, तो ये भी एक तरीका है इस छंद को पहचानने का। तो इसका जो सही उत्तर है वो है वसंत तिलका। देखो अगला प्रश्न देखेंगे, दसवां प्रश्न है ये, उत्तर रामचरितम में किस प्राकृत का प्रयोग हुआ है? उत्तर रामचरितम में किस प्राकृत का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है शौरसेनी या महाराष्ट्री। मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्तर है शौरसेनी। उत्तर रामचरितम में शौरसेनी प्राकृत का प्रयोग हुआ है। और दूसरा ऑप्शन जो महाराष्ट्री दे रखा है वो अभिज्ञान शाकुंतलम में प्रयोग हुआ है। देखो शौर अभिज्ञान शाकुंतलम में दोनों प्राकृत का प्रयोग हुआ है, शौरसेनी का भी और महाराष्ट्री का भी अभिज्ञान शाकुंतलम में। लेकिन उत्तर रामचरितम में केवल शौरसेनी का प्रयोग हुआ है, शौरसेनी प्राकृत का।
और आज का प्रश्न देखेंगे, उत्तररामचरितम के प्रथम अंक का क्या नाम है? उत्तररामचरितम के प्रथम अंक का नाम आपको बताना है। ये मेरा जो, मैं प्रतिदिन देखो इस प्रकार के videos लेकर आता हूं, तो मेरा जो अगला वीडियो है उससे पहले आप इसका आंसर बताइए। और ऑप्शन देखिए, पंचवटी प्रवेश या चित्रदर्शन। उत्तररामचरितम के प्रथम अंक का नाम बताना आपको, चित्रदर्शन या पंचवटी। और आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपना आंसर देंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उत्तररामचरितम के जितने भी अंक हैं उनके नाम भी बताऊंगा, अगर आप जानना चाहते हैं तो। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much.